नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष, आपके लिए बड़ी खबर लेकर आया हूं। जी हां, आप सुन रहे होंगे लगातार कि मंजू वर्मा कहां हैं, उन्हें आसमान खा गया या जमीन निगल गई, पता ही नहीं चल रहा था। उनके घर की कुर्की जब्ती भी हो गई, दो दिनों तक कुर्की जब्ती चली उनके ससुराल में, और तब जाकर मंजू वर्मा ने आज मंगलवार की सुबह मंझौल कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। सरेंडर करने का जो उनका तरीका था अजीबोगरीब था, चौंका देने वाला था। मंजू वर्मा अपनी पहचान छिपाने के लिए बुर्का में कोर्ट पहुंची और बुर्का में ही उन्होंने आत्मसमर्पण किया। यानी कोई समझ ही नहीं पाया कि मंजू वर्मा कब कोर्ट में आई, कब सरेंडर किया। सब खेल खत्म हो गया, तब लोगों को पता चला। तो मंजू वर्मा ने बुर्का का इस्तेमाल इसलिए किया होगा कि उनकी पहचान सार्वजनिक न हो, क्योंकि पुलिस उनकी तलाश कर रही थी, उनको कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता था, या अगर वो सरेंडर कर देती बिना बुर्का पहने तो पुलिस पर ये सवाल उठता कि आखिर पुलिस ने कैसे उनको सरेंडर करने दिया, इतना दिन से फरार थी, उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। लेकिन ये तय है कि मंजू वर्मा ने पुलिस को छका दिया। मंजू वर्मा ने पुलिस की तमाम कोशिश के बावजूद उनको गिरफ्तारी का मौका नहीं दिया और उन्होंने आज मंझौल कोर्ट में बुर्का पहनकर कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया है। आपको पता है कि मंजू वर्मा बिहार सरकार के समाज कल्याण मंत्री थी। उनके ऊपर आफत तब आई थी जब मुजफ्फरपुर बालिका गृह महारेप कांड के लपेटे में उनके पति आ गए थे। दरअसल ब्रजेश ठाकुर जो वहाँ के बालिका गृह के संचालक हैं, उनके साथ उनके पति चंद्रेश्वर वर्मा का संबंध साबित हुआ था और कहा जा रहा था कि ब्रजेश ठाकुर के साथ वो अक्सर रिमांड होम बालिका गृह में पहुंचते थे और उनके साथ दिल्ली तक की यात्रा करते थे। तो उनसे जो घनिष्ठता साबित हुई है या खुलासा हुआ है करीबी संबंध का, उसके बाद से मंजू वर्मा निशाने पर आ गई और उनको मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा। मंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद सीबीआई ने उनसे उनके सरकारी आवास में पूछताछ की और इसके बाद उनके ससुराल में, बेगूसराय जिले में जो ससुराल है चेरिया बरियारपुर थाना में, वहां पर रेड किया और रेड किया तो वहां पर 50 से ज़्यादा जिंदा कारतूस मिले जो अवैध थे, यानी एसएलआर राइफल के कारतूस थे जिसको रखने का आम आदमी को अधिकार नहीं है, क्योंकि एसएलआर राइफल तो आम आदमी रख ही नहीं सकता है, फिर उसके कारतूस आप कैसे रख सकते हैं। तो उसी मामले में वहाँ चेरिया बरियारपुर थाने में सीबीआई ने मामला दर्ज कराया था उनके और उनके पति के खिलाफ आर्म्स एक्ट के तहत, और उसी मामले में वारंट निकला था। उनके पति भी महीनों तक छकाते रहे पुलिस को, पुलिस खोजती रही, वो कभी मिले ही नहीं और बड़े हाई वोल्टेज ड्रामा के तहत उन्होंने भी कोर्ट में समर्पण पिछले सप्ताह किया था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी गंभीर रुख अख्तियार किया। मंजू वर्मा की गिरफ्तारी नहीं होने को लेकर उसने बिहार सरकार को फटकार लगाई, बिहार के डीजीपी से लेकर होम सेक्रेटरी को तलब किया और 27 नवंबर से पहले किसी भी कीमत पर मंजू वर्मा की गिरफ्तारी सुनिश्चित करने का निर्देश दिया।
तो पुलिस के हाथ पांव फूल रहे थे, क्योंकि तीन राज्यों में पुलिस छापेमारी कर रही थी, लेकिन मंजू वर्मा उसके हाथ ही नहीं आ रही थी। इस बीच जदयू ने उनको पार्टी से निलंबित कर दिया। जब पार्टी से उनको निलंबित किया गया तब उन पर दबाव बना और उन्होंने, जैसा कि City Post ने पहले ही खुलासा किया था उनके घर के कुर्की जब्ती के बाद, कि सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है, दो दिनों के अंदर मंजू वर्मा कोर्ट में समर्पण कर देंगी। आत्मसमर्पण उन्होंने ठीक City Post के ऐलान के अनुसार कर ही दिया, लेकिन पुलिस के हाथ नहीं आई क्योंकि बुर्का पहन के कोर्ट में पहुंची थी। अब क्या होगा मंजू वर्मा का, इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं कि मंजू वर्मा का क्या भविष्य है, राजनीतिक भविष्य क्या है। लेकिन सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है कि अब कोर्ट में समर्पण कर देने के बाद उनको जमानत भी मिल सकती है और जमानत मिल गई तो पार्टी से जो निलंबित हैं वो निलंबन भी खत्म हो सकता है और आगामी विधान लोकसभा चुनाव में वो अपना भाग्य आजमाना चाहती हैं तो सीट मिलेगा या नहीं मिलेगा ये कह पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन उनके करीबी सूत्र बता रहे हैं कि कोशिश यही है कि मंजू वर्मा को किसी तरह से चुनाव के मैदान में उतारा जाए, उन्हें भारी बहुमत से जिताकर जनता के अदालत में पाक साबित साबित किया जाए। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि सीबीआई जो जांच कर रही है बालिका गृहकांड को लेकर, उसमें किस हद तक वो लपेटे में आती हैं, उनके पति किस हद तक उस मामले में फंसते हैं, क्योंकि अभी तो ये आर्म्स एक्ट में फंसे हुए हैं। आर्म्स एक्ट में फंसने के कारण उनके पति को जेल जाना पड़ा है और उनको आज आत्मसमर्पण करना पड़ा है। तो अब देखना यह है कि कोर्ट का अगला रुख क्या होता है। अगर कोर्ट ने उनको जमानत दे दिया तो लगता है कि वो कोशिश करेंगी कि पार्टी से निलंबन वापस हो और फिर से वो चुनाव मैदान में एक बार ताल ठोकें। जो भी लेटेस्ट खबर होगी हम आपके सामने लेकर प्रस्तुत होंगे। आपको हमारा ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए श्रीकांत प्रत्यूष आपका आभार व्यक्त करता है। नमस्कार।